मैं एस के विश्वकर्मा स्वागत करता हूं हमारे अपने यूट्यूब चैनल एस के आल में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे कि आपकी अगर धान की फसल 25 से 35 दिन के बीच की है तो आप उसमें बहुत से उर्वरक डाले होंगे। कई लोगों से सलाह ली होगी कि कौन सा उर्वरक डालें जिससे हमारे पौधे में कल्ले बनना स्टार्ट हो जाएं। कई लोगों ने बताया होगा कि ये उर्वरक डालो, वो उर्वरक डालो, लेकिन आज आप लोगों को एक ऐसा उर्वरक के विषय में, खाद के विषय में बताऊंगा जो आपके कल्ले बिल्कुल भागते नज़र आएंगे। आप देख सकते हैं ये धान की फसल लगभग 25 से 35 दिन के की हो गई है, लेकिन कल्ले जो हैं अभी कोई कोई पौधा जो है वो सिंगल है, अभी कोई कोई जो पौधा है जो इसमें एक और दो, सिर्फ दो ही कल्ले बन पाए। तो बहुत सा मेन कारण रहता है किसान भाइयों, इसका मेन कारण रहता है किसान भाइयों कि कल्ले क्यों नहीं बन पाते हैं। बहुत से हमारे किसान भाई गलती करते हैं, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। मैं सबसे पहले मैं अपने किसान भाइयों से निवेदन करूंगा कि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाली बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट जानकारी हम अपने किसान भाइयों को देते रहते हैं। चलिए आज का टॉपिक है 25 से 35 दिन की अगर धान की फसल हो गई हो तो कल्ले नहीं बन पा रहे हैं तो आप इस खाद का छिड़काव कर दें तो कल्ले ही कल्ले आपके धान की फसल में नज़र आएंगे। किसान भाइयों, ऐसा नहीं कि आपके धान की फसल में कल्ले ना बने, इसका एक बहुत ही बड़ा रीज़न रहता है, समस्या रहती है। आप जब भी पहला नंबर, पहली बात खाद प्रबंधन की, आप लोग खाद प्रबंधन का गलत इस्तेमाल करते हैं। धान की रोपाई होने के बाद लगभग आप धान की रोपाई करते हैं तो 10 दिन के भीतर खाद डाल देते हैं। खाद आपको ये नहीं पता होता है कितनी मात्रा में खाद किसान मित्रों अपने धान की फसल में डालनी चाहिए। पहला खाद आप लोगों को ये नहीं मालूम होता है कि कितना खाद अपने धान की फसल को चाहिए है। तो मैं आप लोगों को सबसे पहले ये बात बता दूं कि धान की रोपाई करने के बाद आप अपनी धान की फसल में प्रति एकड़ के हिसाब से 25 किलो की मात्रा यूरिया के साथ आप हल्की सी जिंक, अगर आपकी धान की फसल अगर 8-10 किलो जिंक मांग रही हो तो उस समय आप धान की रोपाई के लगभग 10 दिन के बाद आप उस समय जिंक का प्रयोग अगर 5 किलो करते हैं तो आप खाद का जो है, आपकी खाद प्रबंधन का जो है बहुत ही बढ़िया। लेकिन हमारे कुछ किसान भाई ऐसे हैं जो एक बोरा लगभग 45 किलो 50 केजी का जो आता है वो पूरा एक एकड़ में डाल देते हैं और जिंक की मात्रा लगभग 8 से 10 किलो ले लेते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए किसान मित्रों, क्योंकि उस समय जब हमारा पौधा जो है बहुत ही नरम होता है और हल्की उर्वरकों की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन हमारे किसान भाई बहुत ही ज़्यादा उर्वरक डालते डाल देते हैं। चलिए मैं आप लोगों को दूसरी बात कर लूँ कि कल्ले कैसे आप धान में बढ़ा सकते हैं।
किसान मित्रों, आप सागरिका का भी इस्तेमाल कर सकते हैं कल्ले बढ़ाने के लिए, क्योंकि ये जैविक खाद है। ये आप लोग जानते होंगे कि ये समुद्री घास द्वारा बना हुआ है, ये जैविक तरीका या तो आप सागरिका दानेदार ले सकते हैं या फिर लिक्विड में आता है उसको भी ले सकते हैं। इसको भी अगर आप अपने धान की फसल में डालते हैं तो जो सागरिका आपके पौधे को कल्ले बढ़ाने में बहुत ही सहायता प्रदान करता है। किसान मित्रों, कई जगहों से शिकायतें आ रही हैं कि हमारे धान की ग्रोथ नहीं हो रही। कई वैज्ञानिकों को दिखाया जा रहा है कि इस इस साल जो है ज़्यादा कल्लों का फुटाव क्यों नहीं हो रहा है। चलिए किसान भाइयों, आप लोगों को बताता हूँ, वीडियो ज़्यादा लंबा ना करते हुए कि यहाँ धान 25 से 35 दिन के बीच का है तो आप उस समय DAP 20 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से और 33 परसेंट मोनोजिंक 5 किलो आपको दोनों का मिश्रण करके अपनी धान की फसल में आप डलवा दें। आप लगभग पाँचवें या छठे दिन देखेंगे कि आपके जो धान की फसल में कल्ले बनने इतने स्टार्ट हो जाएंगे कि आप कहेंगे कि बहुत ही बढ़िया फार्मूला हमें किसी ने बताया है। आप DAP 20 किलो और जो 33 परसेंट मोनोजिंक आपको पाँच किलो लेनी है और दोनों का कॉम्बिनेशन करके आप अपनी धान की फसल में डलवा दें। आप लगभग पाँचवें या छठे दिन देखेंगे कि नए कल्लों का विकास होना आपके पौधे से स्टार्ट हो जाएगा। किसान मित्रों किसान मित्रों, वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें। लाइक के साथ कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपका धान कितने दिन का हो गया है और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे किसान भाइयों को शेयर करें ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल जाए। किसान भाइयों, मिलते हैं एक अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।